आज मेरी दादा दादी की बहुत याद आ रही है जी हाँ क्योंकि वो हमेशा मुझे बोलते थे कि ये मत खाओ, वो मत खाओ ये मत पहनो, वो मत पहनो ये मत देखो, वो मत देखो तो आपको लगता नहीं है कि सेंसर बोर्ड कुछ ऐसे ही आक्ट कर रहे है हमारे देश में मतलब सत्तर प्रतिशत से भी ज्यादा लोग अडल्ट है हाँ तो मतलब अडल्टों को अब बताया जाएगा दादा दादी की तरह कि आप क्या देखेंगे क्या नहीं देखेंगे आज इंटरनेट मार्किट बहुत बड़ा है इंटरनेट के कॉंटेंट पे हमारा कोई कंट्रोल नहीं है अब पॉंड अगर आपको पॉंड देखना है तो आप फ्री में देख सकते हैं पर अगर आप फिल्म देख रहे हैं आप टिक्किट लेके फिल्म देखने जाते हैं एक स्टोरी देखने पॉंड नहीं तो फिल्म और पॉंड में कुछ फर्क है आज मैंने पढ़ा कि हमारे फिल्म में किस है कुछ इंटिमेट सीन्स है उससे प्रॉब्लम है सेंसर बोर्ड को 80s और 90s के अगर आप फिल्में देखेंगे उन फिल्मों में कितने रेप सीन्स देखेंगे आपको बहुत अभी भी रेप सीन्स में कोई प्रॉब्लम नहीं है पर लव मेकिंग में मतलब किसिंग में मतलब दो इंसान प्यार भी नहीं कर सकते हैं मुझे लगता है कि censor vote को ऐसे दादा-दादे की तरह लोगों को control करना, बंद कर देना चाहिए लोगों के पास option है लोग क्या देखेंगे, क्या नहीं देखेंगे यह उनकी freedom है यह एक democratic country है democracy है लोगों को मत रोकिये लोगों को अगर पसंद नहीं आएंगे लोग नहीं देखेंगे, पसंद आएंगे तो लोग देखेंगे and film is a very serious business बहुत लोग मुझे पहले इस बात की समझ नहीं थी अब मैं देखती हूँ कि एक film में 70-80-100 लोग तक काम करते हैं इतने लोग की घर चलता है अगर सारे film में मतलब जैज, संतोशी, मा, टाइब्स बनने लगेंगे कोई entertainment factor नहीं होगा कोई जाएंगे film देखने तो हम घर में बैटे discovery channel देख सकते हैं film क्यों, history channel देख सकते हैं film देखने जाते हैं entertainment के लिए और film it's a slice of life हम लोग real life में भी गाली देते हैं real life में भी प्यार करते हैं किस करते हैं तो filmों में भी ये सब होगा तो please, मुझे लगता है कि sensor boat की ही जरूरत नहीं है sensor boat certificate देने के लिए ठीक है बच्चों के लिए film है या adult के लिए है पर उसके बाद अडल्ट लोग क्या देखेंगे क्या नहीं देखेंगे इसमें, please दादा जी मत बनी Thank you